दोस्तों अगर आप एक Android Phone use करते हैं तो आपने एक चीज जरूर नोटिस किया होगा कि जब भी आप अपने फोन में कोई भी एप्लीकेशन ओपन करते हैं, कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, तो उस वक्त हमारे फोन पर एक ऐड आना स्टार्ट हो जाता है और बार-बार लगातार हमारे फोन पर ऐड आते ही रहते हैं और इस वजह से हम बहुत ज़्यादा इरिटेट भी होते हैं। और गलती से अगर आप उस ऐड पर टैप कर देते हैं तो आपको कोई वो अलग पेज पर ले जाएगा और उस वजह से आपके फोन में अलग-अलग एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएंगे, अलग-अलग आपके फोन में सॉफ्टवेयर आ जाएंगे और आपका फोन बहुत जल्दी हैंग भी होने लगता है। ये कई लोग का प्रॉब्लम है। तो इसी प्रॉब्लम को लेकर मैं आपको आपके फोन के अंदर ही कुछ ऐसे hidden settings के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करने के बाद आप अपने फोन के सारे ऐड को ब्लॉक कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, इस सेटिंग्स को करने के बाद आपके फोन के स्क्रीन पर कोई भी ऐड नहीं आएंगे। आप अपने फोन में कोई भी एप्लीकेशन ओपन करें, कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करें, आपके फोन में जितने भी ऐड होंगे ना वो सारा ब्लॉक हो जाएंगे, कहीं भी आपके फोन पर ऐड नहीं आएगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे यूज करना है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक लाइक कर दें। तो चलिए मैं टाइम स्टे करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आप किस तरीके से अपने फोन के एड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं ताकि आपके फोन पर बार-बार कोई भी ऐड ना आए। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फोन के अंदर जीमेल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, ठीक है, जिसमें कि आपके फोन में जीमेल आता है ना, उस एप्लीकेशन को अपने फोन के अंदर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, डायरेक्टली आपको प्रोफाइल पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गूगल अकाउंट के नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको गूगल अकाउंट के अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा राइट में स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है डेटा एंड प्राइवेसी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है माई एड सेंटर। यहाँ पर आप देख सकते हैं, और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन के अंदर ऑन रहता है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, और इस वजह से हमारे फोन में बहुत सारे ऐड आते हैं। ये तो पहला सेटिंग्स है। सबसे पहले आपको इस सेटिंग्स को अपने फोन के अंदर करना है, और भी दो सेटिंग्स आपको अपने फोन के अंदर करना है। उसके बाद आपके फोन में जितने भी ऐड आते हैं ना वो सारा बंद हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको इस सेटिंग्स को करना है, वो कैसे, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको पर्सनलाइज ऐड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और ये ऑन रहता है। डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है ऑन वाले पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर टर्न ऑफ का एक ऑप्शन मिलेगा नीचे में, डायरेक्टली आपको यहाँ से टर्न ऑफ कर देना है, ठीक है। टर्न ऑफ करने के बाद आपके फोन में जितने भी ऐड आते हैं ना वो सारा यहाँ पर आपके फोन से बंद हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इस सेटिंग को करना है। उसके बाद डायरेक्टली आपको अपने फोन की होम स्क्रीन पे आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको अपने फोन के सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है गूगल। यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको गूगल पे टैप करना है, ठीक है।
टैप करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है ads. यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है, ठीक है। टैप करने के बाद यहाँ पर सेकेंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है डिलीट एडवर्टाइजिंग आईडी। यहाँ पर आप देख सकते हैं और डायरेक्टली अगर आप इस पर टैप करते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको डिलीट का। यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ से आपको इसे डिलीट करना है क्योंकि हमारे फोन के अंदर एक आईडी बन जाता है ads के लिए, जिससे कि हमारे फोन में बहुत सारे ऐड आने लगते हैं। आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे, कोई भी एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो बार बार आपके फोन पे ऐड आना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसे डिलीट करना है, ठीक है। उसके बाद अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है आपको अपने फोन के अंदर। उसके बाद आपके फोन में जितने भी ऐड आते हैं वो सारा बंद हो जाएगा। उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, बैक चले आना है, ठीक है। आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम होता है एप्स एंड नोटिफिकेशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं, या फिर आपके फोन में मैनेज ऐप से भी हो सकता है। तो आप अपने फोन में देख लीजिए कि आपके फोन में किस नाम से है। डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है। यहाँ पर आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन है ना वो सारा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन इसके अंदर कुछ ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जो कि आपके फोन के लिए बहुत ज्यादा डेंजर होता है। जैसे मैं यहाँ पर कैसे उसे आप पहचानिएगा, सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन पे अगर उसका लोगो नहीं है या फिर उसका नाम नहीं है तो सबसे पहले आपको यहाँ से उसे डिलीट करना होगा, ठीक है। क्योंकि हमारे फोन में जितने भी एप्लीकेशन होते हैं ना वो सारा यहाँ पर शो करता है जो कि हमारे फोन के लिए सही होता है। लेकिन यहाँ पर कोई ऐसे एप्लीकेशन स्टोर होते हैं ना जो कि आपके फोन में बहुत सारा ऐड क्रिएट करता है। जैसे कि यहाँ पर आप अपने फोन में सर्च कर लीजिएगा कि आपके फोन में कोई ऐसा एप्लीकेशन तो नहीं है जो कि आपके फोन के लिए वो सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सारा एप्लीकेशन स्टोर हो जाता है और उस वजह से जो आपके फोन में ऐड आना स्टार्ट हो जाता है और आपके फोन बहुत जल्दी हैंग भी होने लगता है। तो आपको यहाँ पर सर्च करना है, ठीक है। आप अपने फोन में जरूर देखिएगा क्योंकि यहाँ पर जितने भी आपके फोन में एप्लीकेशन है वो सारा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर कोई भी अननोन ऐप हो गए तो डायरेक्टली आपको यहाँ से इसे हटा देना है। वो कैसे हटाइएगा, डायरेक्टली आप अगर इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा। अगर कोई भी यहाँ पर ऐप पे टैप करेंगे तो अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से अनइंस्टॉल कर देना है। कोई अलग अगर आपके फोन में वो ऐप नहीं होगा तब यहाँ पर सबसे पहले अपने फोन में देख लीजिएगा कि आपके फोन में वो एप्लीकेशन है या नहीं है। अगर वहां पर शो नहीं कर रहा है और यहाँ पर शो कर रहा है तो यहाँ से आपको डायरेक्टली उसे हटा देना है, ठीक है। क्योंकि वही आपके फोन में सबसे ज्यादा ऐड क्रिएट करता है और आपका फोन बहुत जल्दी हैंग भी होने लगता है। तो आपको इस सेटिंग्स को अपने फोन के अंदर जरूर करना है, ठीक है। तो ये तीन सेटिंग्स करने के बाद आपके फोन में जितने भी ऐड प्रॉब्लम है ना वो सारा ठीक हो जाएगा और उसके बाद आपके फोन में कहीं भी ऐड नहीं आएंगे। आप अपने फोन में कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करें, कोई भी एप्लीकेशन यूज करें, आपके फोन पर कहीं भी ऐड नहीं आएगा, सिर्फ ये तीन सेटिंग्स करने के बाद। तो ये तीनों सेटिंग्स आप अपने फोन में जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, अगर आप ads से परेशान है तब, ठीक है। तो ये video आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। I hope कि आपके लिए video बहुत ज्यादा useful साबित हो। तो video को लाइक कर दे, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट video में।